Hello all of you, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक CANDLE WAX READING जिसका टॉपिक रहने वाला है कि उनके मन में क्या है आपको लेकर। ओके व्यूअर्स, यानी आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है। ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो वो कहते बोलते नहीं हैं लेकिन उनके मन में है। ओके, तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि उनके मन में चल क्या रहा है CANDLE WAX READING के थ्रू। ये रीडिंग पूरी तरीके से इंट्यूटिव रहेगी। मैं यहाँ पर जो देख पाऊंगी उसको इंटरप्रेट करके बताऊंगी और अपनी इंट्यूशन के थ्रू बताऊंगी। तो हो सकता है कि ये रीडिंग आपसे रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे, तो आप ओपन माइंडेड होकर सुनिएगा क्योंकि जनरल रीडिंग है। ओके, सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है और सभी उम्र के लोगों के लिए है और timeless है। जब भी आप इस वीडियो तक पहुंचे हैं, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, यह आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा। फिर ये वीडियो आप तक चाहे कितने भी समय बाद क्यों ना पहुंचा हो। ओके, अगर आप Dream Tarot channel पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि subscribe ज़रूर करें Dream Tarot channel को और बन जाएं Dream Tarot family का हिस्सा, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती रहती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive messages, channel messages and channel songs provide करती हूँ जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ, इसीलिए subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आऊँ सबसे पहले आप उसे देख पाएँ। ओके व्यूअर्स, अगर आप मुझे देखना चाहते हैं या मेरे साथ face to face virtual interaction करना चाहते हैं तो आप मेरे न्यू YouTube channel को subscribe कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और Instagram पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, Instagram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो आइए चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। I just need a moment. Viewers, मुझे यहाँ पर एक फ्लावर दिखा है, सबसे पहले एक फूल दिखा है विच इज़ शोइंग मी कहीं ना कहीं या तो वो आपको फूल देना चाहते हैं या वो आपको फूल देने के बारे में सोच रहे हैं या फिर वो आपको फूलों से फूलों से कंपेयर कर रहे हैं, आपकी ब्यूटी को फूलों से कंपेयर कर रहे हैं।
बहुत ही इमेजिनरी सा लग रहा है सब कुछ, यानी कि वो ख्यालों में खोए हुए हैं, कल्पना कर रहे हैं, ऐसा दिख रहा है। आ, मुझे बादल नज़र आए हैं, काले घने बादल, which is showing कि वो कहीं ना कहीं शायद आपके साथ बारिश में भीगना चाहते हैं, या उन्होंने ऐसा कोई सपना देखा है कि वो आपके साथ बारिश में भीग रहे हैं, या सच में कभी भीगे हों तो वो उस पल को you know recall कर रहे हैं जिस वक्त वो आपके साथ बारिश में भीगे। और अगर नहीं है ऐसा तो वो ज़रूर आपके साथ एक बारिश में भीगना चाहते हैं, kind of romantic. Okay, romantically ऐसा सोचते हैं या ऐसा इमेजिन करते हैं। हम्म व्यूअर्स, मुझे यहाँ पर ऐसा भी नज़र आ रहा है कि ये कहीं ना कहीं किसी चीज़ को लेकर पछता भी रहे हैं। यहाँ मुझे पछतावा नज़र आ रहा है, रिग्रेट है। शायद इन्होंने ऐसा कुछ किया है जिसकी वजह से अब इन्हें बाद में रिग्रेट हो रहा है। रियलाइजेशन, रिग्रेट आपको लेकर ही ये पछता रहे हैं व्यूअर्स। शायद ये अपना कर्मा फेस कर रहे हैं जिसकी वजह से इन्हें पछतावा हो रहा है, इन्हें तकलीफ हो रही है। ये कहीं भी इन्वॉल्व हैं, किसी भी चीज़ में बिज़ी हैं, लेकिन इनका मन कहीं भी नहीं लग रहा है। आपके बिना इनका मन नहीं लग रहा है कहीं भी। या मैं कहूँ कि आपके साथ अगर इन्होंने कुछ गलत किया है, आपको हर्ट किया है, तो अब ये उस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं कि इन्होंने ठीक नहीं किया। I can see the doll, doll, no, doll, एक गुड़िया नज़र आती है, <laughs> एक गुड़िया जैसी छवि नज़र आती है। कहीं ना कहीं वो आपको एक बहुत ही इनोसेंट देखते हैं, बहुत ही चाइल्ड लाइक एनर्जी देखते हैं वो आप में, आपको बहुत ही ज़्यादा भोला भाला और सीधा समझते हैं। वो सोचते हैं कि ऐसे इंसान का, ऐसे इनोसेंट इंसान का दिल दुखा के अच्छा नहीं किया, चाहे जा, जान के आपको हर्ट किया हो या अनजाने में। यस, कहीं ना कहीं वो ऐसा सोच रहे हैं कि आप उन्हें माफ़ करें और उन्हें इस बंधन से मुक्त करें। यानी कि जो रिग्रेट की जो इन्हों एक गिल्ट ट्रिप जो इनकी शुरू हो गई है, आप इन्हें उस चीज़ से फ्री करें, इन्हें माफ़ करके। तो ये ऐसा सोचते हैं कि आप इन्हें माफ़ करें ताकि इन्हें इतना बुरा लगना बंद हो जाए।
कभी कभी ऐसा भी दिख रहा है कि ये अपने आप को तसल्ली दे देते हैं ये बोल के कि आप कि आपको इन्होंने इंटेंशनली हर्ट करना नहीं चाहा। कुछ चीज़ें ऐसी हुई जिसकी वजह से आप हर्ट हुए हैं, लेकिन इन्होंने कभी मन से नहीं चाहा कि आपको कभी कोई दुख पहुंचाएँ या आपके साथ कभी कोई छल करे। मुझे ऐसा मैसेज मिल रहा है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। कहीं ना कहीं आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप इनकी परिस्थिति को भी समझने का प्रयास करें। हो सकता है इनकी परिस्थितियाँ जितनी अच्छी दिख रही हैं उतनी अच्छी ना हो, जैसा दिख रहा है वैसा ना हो, कुछ और ही हो। इस वजह से ये शायद चाहते हैं कि आप इनकी परेशानी भी समझें। ऐसा लग रहा है व्यूअर्स कि वो आपसे कहना चाह रहे हैं कि अभी ऐसा बहुत कुछ है जो आप नहीं जानते हैं व्यूअर्स। इनके मन में यही बात चल रही है कि ये रिग्रेट में है, इन्हें गिल्ट हो रहा है और ये आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि कर्मा फेस कर रहे हैं ये, लेकिन इन्हें ये भी लगता है कि आप इन्हें माफ़ करें ना करें, पर इन्हें लगता है कि अगर आप इन्हें माफ़ कर देंगे तो ये फ्री हो जाएंगे इस गिल्ट से, इस, इस रिग्रेट से। पर ऐसा मुझे नहीं लगता है। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है व्यूअर्स, वो हर दिन हर समय आपके बारे में सोच रहे हैं, because एक थिंकिंग क्लाउड बन रहा है बार बार यहाँ पे। ओके, आ, ऐसा भी सोच रहे हैं कि आप कितने डाउन टू अर्थ हैं। व्यूअर्स, शायद इन्होंने आपको हर्ट किया, फिर भी आपने कोई रिवेंज लेने का नहीं सोचा, इन्हें फिर भी आपने भला बुरा नहीं सुनाया है, जिसकी वजह से ये और ज़्यादा ऐसा सोच रहे हैं कि आप कितने डाउन टू अर्थ हैं, कितने पोलाइट हैं, कितने हम्बल हैं, फिर भी कुछ नहीं कहा आपने। तो आपकी अच्छाई जो है ना व्यूअर्स, जितने आप अच्छे हैं, ये चीज़ इन पर अब भारी पड़ रही है, क्योंकि किसी गलत इंसान के साथ गलत करके आप जस्टिफाई कर देते हैं कि वो भी तो गलत है, मैंने गलत कर दिया तो क्या हुआ। लेकिन ऐसा दिखता है कि आप गलत नहीं हैं, इसीलिए ये जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं खुद को कि इन्होंने गलत कर दिया तो क्या हुआ, क्योंकि आपने गलत नहीं किया, आपने इनसे कुछ भी ऐसा नहीं कहा जिसकी वजह से अब ये कहें कि हिसाब बराबर, ऐसा कुछ नहीं किया है आपने। तो आपका चुप रहना, आपका कुछ ना कहना, कोई शिकायतें ना करना, इनके लिए और बड़ा कारण बन गया है गिल्ट का। कहीं ना कहीं वो इस चीज़ को रियलाइज़ भी कर रहे हैं कि आप जैसा अच्छा इंसान खो देना अपना ही लॉस है। ये फ्लेम जो है कैंडल की, ये कितनी ज़्यादा तेज़ हो गई है। मुझे ऐसा लग रहा है व्यूअर्स, कहीं ना कहीं this person has lot of fire and attraction towards you. ये आपकी तरफ अट्रैक्टेड अब बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं। मुझे नहीं पता पहले करते थे कि नहीं, लेकिन now they are feeling attracted towards you. Hmm, काफ़ी अट्रैक्शन नज़र आ रहा है यहाँ पे, मुझे ऐसा दिख रहा है। साथ ही साथ ओके डार्क है, थोड़ी नेगेटिविटी है इनके मन में, थोड़ी नकारात्मक ऊर्जा इनके अंदर है, जिस वजह से ऐसा दिखता है कि ये अच्छा सोचते हैं, लेकिन अच्छा सोचते सोचते फिर पता नहीं क्या एक नेगेटिविटी इन, इनके ऊपर अफेक्ट डालती है और ये फिर कोई स्टूपिड चीज़ कर देते हैं। तो इनका मानना ऐसा है कि मैं करना कुछ चाहता हूँ वो कुछ और जाता है, प्लान कुछ करता हूँ वो कुछ और जाता है, कुछ भी इनके you know planning के अकॉर्डिंग नहीं होता। अगर ये सोचेंगे कि अगर ये आज आपसे माफ़ी मांगेंगे और आपको फ़ोन करेंगे, तो चलिए इन्होंने अगर फ़ोन कर दिया, मैसेज कर दिया, तो भी आपसे कुछ सिंपल सी बात करके वापस हो जाएंगे, जो बात कहनी थी वो बात कहेंगे नहीं। तो इनका ये जो थ्रोट चक्रा है, मुझे लग रहा है ये डिसबैलेंस है, इसमें थोड़ी प्रॉब्लम है। ये दिल खोल के जो महसूस करते हैं वो कहते नहीं हैं और इसी वजह से आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम मिसअंडरस्टैंडिंग की यहाँ पर है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपने कुछ और समझा है और इन्होंने कुछ और समझ समझाना चाहा है और आप समझे कुछ और हैं, क्योंकि ये एक्सप्रेसिव नहीं है। अगर ये एक्सप्रेसिव होते तो आप समझ पाते कि क्या मतलब है, क्या इंटेंशन है, बट ये एक्सप्रेसिव है ही नहीं। मुझे ऐसा लग रहा है व्यूअर्स, ये आपसे फ़ोन वोन पे बात नहीं करना चाहते, ये आपसे फेस टू फेस मिलना चाहते हैं। ये जब आपसे माफ़ी मांगे इन्हें आपका रिएक्शन देखना है, या ये जब आपसे बात करें इन्हें आपका फेस देखना है, ऐसा मुझे लग रहा है। हम्म व्यूअर्स, ये आपको स्टॉक भी बहुत कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, स्टॉकिंग कंटिन्यू है। आप या आपके पर्सन कोई बहुत ही आर्टिस्टिक टाइप का हो सकता है, जिसकी कला में रुचि हो, चाहे वो नाचना हो, गाना हो, कुछ और भी आर्टिस्टिक काम हो, चाहे कॉमेडी करना हो या you know anything else, poem लिखना है, राइटर आर्टिकल लिखना, कुछ भी हो सकता है। Even cooking is also an art, तो कुकिंग भी शायद पसंद हो आपको, या इन्हें कुछ ड्राइंग करना, कुछ भी आर्टिस्टिक हो सकता है एज अ हॉबी। ज़रूरी नहीं है कि प्रोफेशन हो, बट किसी चीज़ में अच्छे हो सकते हैं। उनकी ड्राइंग अच्छी हो सकती है, आपकी हो सकती है, उनकी आवाज़ अच्छी हो सकती है या आपकी हो सकती है। तो कुछ कला कला तो है आप दोनों में से किसी में। ऐसा लग रहा है व्यूअर्स कि अब तक ये एक बबल में जी रहे थे, एक इमेजिनेशन इल्यूजन का बबल था जिसमें इनके हिसाब से ये सब कुछ सही कर रहे थे, पर जैसे ही वो बबल फूट गया है, इनको रियलिटी नज़र आई है कि सच में इन्होंने किसी को हर्ट कर दिया है।
तो इनके मन में सिर्फ व्यूअर्स यही बातें हैं, कैसे माफ़ी मांगी जाए, कैसे इस गिल्ट से फ्री हुआ जाए, क्योंकि गिल्ट इन्हें चैन नहीं लगने देता, ना इन्हें नींद आती है, ना सुकून मिलता है, और बार बार इन्हें हर्ट होता है ये सोच सोच के कि इन्होंने ऐसे इंसान को हर्ट कर दिया जिसका कोई इंटेंशन था भी नहीं गलत। तो थोड़ा सा ये आपकी वजह से अपने किए को सोचने पर मजबूर हो गए हैं। हो सकता है इनके नाम में या आपके नाम में S H double A N E I Y A D T, T for table, T R J, ये कुछ अक्षर हैं जो आपके नाम में या इनके नाम में हो सकते हैं। हो सकता है व्यूअर्स की इनका या आपका, आप दोनों में से किसी का तो पढ़ाई में ज़्यादा मन नहीं लगता था, क्योंकि थोड़े आर्टिस्टिक टाइप के हैं, आर्ट की तरफ ज़्यादा झुकाव है या दूसरी चीज़ों की तरफ, लेकिन पढ़ाई में ज़्यादा रुचि नहीं थी। या तो आप हो सकते हैं या फिर ये हो सकते हैं। हो सकता है इन्हें गाने सुनने का बहुत शौक हो। हम्म ओके व्यूअर्स, तो अभी तो मुझे यही मैसेजेस मिल रहे थे कि उनके मन में क्या चल रहा था, कैंडल ओवर। ओके, देखती हूँ मैं और मुझे क्या मैसेजेस मिल रहे हैं। ऐसा लग रहा है व्यूअर्स कि इन्हें घूमने फिरने का बहुत शौक हो सकता है, ट्रैवलिंग बहुत पसंद होगी, घर में रहने का तो इनका मन नहीं करता है। इनका फ्रेंड सर्कल भी काफ़ी बड़ा हो सकता है, लेकिन असली फ्रेंड्स नहीं होंगे ज़्यादा, ये भी दिख रहा है। असली फ्रेंड्स ज़्यादा नहीं होंगे, पर इनका फ्रेंड सर्कल बड़ा हो सकता है। ये चश्मे पहनते होंगे या आप चश्मे पहनते हैं। इनके फोरहेड के आसपास कोई मोल हो सकता है, कोई तिल हो सकता है, या आपके फोरहेड के आसपास यानी माथे के आसपास कोई तिल हो सकता है। और व्यूअर्स आपके चीक्स पे या आईज के आसपास भी हो सकता है।
आप दोनों में से कोई गवर्नमेंट सर्विस में हो सकता है। अगर गवर्नमेंट सर्विस में नहीं है तो गवर्नमेंट सर्विस के लिए प्रिपेयर किया हो सकता है, एग्ज़ाम दिया हो सकता है, गोल हो सकता है गवर्नमेंट सर्विस में जाना, या आपकी फैमिली में से, आप दोनों की फैमिली में से भी कोई गवर्नमेंट सर्विस में हो सकता है। अगेन मुझे यहाँ पर एंड में भी फूल दिखने लगे। ऐसा लग रहा है व्यूअर्स ये आपको फूल देकर शायद माफ़ी मांगना चाहते हैं, यही आपको फूलों की तरह इनोसेंट, नाजुक, डेलिकेट समझते हैं। यस, कहीं ना कहीं ऐसा भी दिखता है व्यूअर्स, इनके मन में ये बात चलती है कि ये आपकी कोई गलती पकड़ लें, यानी कि ये चाहते हैं कि आप भी कुछ ऐसा गलत कर दो, गलत बोल दो, जिससे ये आपकी गलती पकड़ के अपने आप को सेटिस्फाइड कर लें कि चलो मैंने भी अगर गलत सोचा या कर लिया तो इन्होंने भी गलत कर लिया। ये किसी तरीके से अपने आप को सेटिस्फाइड करना चाहते हैं क्योंकि ये शांत नहीं है। हो सकता है इन्हें कोई और लोग भी कह देते हों कि तूने गलत कर दिया या तुमने गलत कर दिया, तुमने किसी को हर्ट क्यों कर दिया, तुमको पता है ये करना ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है। तो हो सकता है किसी ने थोड़ा बहुत इन्हें ज्ञान दे दिया है जिसकी वजह से भी इन्हें और बुरा बुरा लग रहा है, तो ये और ज़्यादा जस्टिफाई करना चाहते हैं कि आप भी कोई सीधे नहीं हैं व्यूअर्स, आप भी काफ़ी चालाक हैं, काफ़ी मैनिपुलेटिव हैं। तो ये रियलाइज़ तो कर रहे हैं, लेकिन उससे ज़्यादा ये अपने बारे में सोच रहे हैं कि कैसे ही अपने ऊपर लगा दाग हटा दें, इनके ऊपर कोई दाग ना लगा रहे कि इन्होंने किसी को हर्ट किया है। या तो I hope ये रीडिंग आपको अच्छी लगी है, आपसे रेजोनेट की है। अगर इस रीडिंग ने आपको थोड़ा बहुत ही सही अगर गाइड किया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब ज़रूर करें Dream tarot channel को और बन जाएं Dream tarot family का हिस्सा, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग प्रोवाइड करती हूँ, CANDLE WAX reading provide करती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive messages, channelled messages and channel songs provide करती हूँ, जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ, इसीलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आऊँ सबसे पहले आप उसे देख पाएँ। अगर आप मुझे देखना चाहते हैं, मेरे साथ face to face virtual interaction करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं मेरे न्यू YouTube channel को सब्सक्राइब करके, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप मुझे Instagram पर भी फॉलो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, Instagram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। ओके व्यूअर्स, तो फिर चलिए मिलते हैं अगली रीडिंग में। तब तक के लिए bye bye angels, bye bye family.